नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे वीडियोस, कुछ ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए लाभदायक साबित होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। आइए आज हम सभी जानते हैं आंखों से पानी आना, इसके कारण, लक्षण और उपचार के बारे में। लगातार अधिकतर आंख से पानी निकलना, इसके कई कारण के आधार पर पानी की आंखें अपने दम पर ठीक हो सकती हैं। घर पर खुद देखभाल करके आप इसका इलाज आसानी से कर सकते हैं। आपकी आंखें हमेशा आंसू बनाती रहती हैं। यह आंसू आंख के कोने में एक छोटे से छेद के माध्यम से आंख से बह जाते हैं, जिसे आंसू वाहिनी की कहा जाता है। पानी वाली आंख कई कारकों और शर्तों के कारण हो सकती है। आंसू नलिकाएं और आंसू नहीं पैदा करती हैं, बल्कि आंसू को दूर करती है। शिशुओं में आंसू वाहिनी पूरी तरह से खुली नहीं होती है और जीवन के पहले कई महीनों तक ठीक से कार्य नहीं कर सकती है। बड़ों में लगातार पानी की आंखें उम्र बढ़ने की त्वचा की वजह से पलकों का आंख से दूर होने की वजह से हो सकती है, जिसमें आंसू इकट्ठे हो जाते हैं और बाहर निकल जाते हैं। कभी-कभी अत्यधिक आंसू उत्पादन के कारण पानी की आंखें भी हो सकती हैं। एलर्जी या वायरल संक्रमण यानी कि आंख आना यानी कि किसी भी तरह की सूजन पानी की आंखें कुछ दिनों या उससे भी ज्यादा के लिए रह सकती हैं। पानी वाली आंखों के इन कारणों में क्या-क्या शामिल है, आइए जान लेते हैं। आंसू वाहिनी की रुकावट, आंख आना, धुंध या हवा में रसायन का होना, उज्जवल प्रकाश, आंख में कुछ जैसे कि धूल या रेत चला जाना, कचरा जमना, संक्रमण अंदर की तरफ बढ़ती हुई पलकें, ये सब कुछ मुख्य कारण हो सकते हैं। या फिर जलन। कभी-कभी कुछ और कारणों से भी आंसू आ जाते हैं। आंख पर जोर पड़ने से, जोर से हंसने की वजह से, उल्टी होने की वजह से या फिर उबासी लेने की वजह से भी आपको आंखों में पानी भरा हुआ महसूस हो सकता है। आइए जान लेते हैं कि वह कौन-कौन सी होममेड रेमेडीज हैं जिनके कारण आप अपनी आंखों को ठीक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आंखों से पानी बहे तो कैसे आप ठीक कर सकते हैं। तंबाकू सूंघने से आंखों में पानी बहना बंद हो जाता है। हल्दी का आंख पर लेप करने से सुर्खी भर करके आंखों का पानी बहना बंद हो जाता है। इसके अलावा डंडी डंडी छील करके प्रतिदिन आंखों में लगाने से आंखों से पानी बहना बंद हो जाता है। 200 ग्राम मिश्री को महीन पीस करके उसमें 4 ग्राम तूतिया को डालकर घोटें और जब सूरमा बन जाए तब कपर्शन कर कर शीशी में भर लें। इसकी तीन तीन सिलाई सुबह शाम आंखों में लगाने से आंखों से पानी बहना यानी कि ढलका बंद हो जाता है। इसके अलावा नेत्रों की लालिमा दूर करने के लिए आप दो से तीन फिटकरी को पीसकर ढाई चम्मच गुलाब जल में मिला करके इन्हें नेत्रों में डालें। इससे नेत्र की लालिमा मिट जाती है। बबूल के कोमल पत्तों को हींग में तलकर बांधने से आंखों के सफेद भाग में जमा हुआ रक्त छट जाता है। नीम के पत्ते सरस मिला करके आंखों पर लगाने से आंखों की सुर्खियां लालिमा दूर होती है। मुलट्ठी को पानी में पीस कर रुई में भिगो लें। इसका फहा नेत्र पर बांधने से नेत्र की लालिमा दूर हो जाती है, यानी कि आंखों की लाली दूर हो जाती है। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें और मेरे इस वीडियो को लाइक अवश्य करें।